हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका मोबाइल बहुत ज़्यादा गर्म होता है, जब आप उसको यूज़ करते हैं, थोड़ी देर भी यूज़ करते हैं वो गर्म हो जाता है, या कह सकते हैं कि आपका मोबाइल ओवर हीट हो रहा है या बहुत ज़्यादा हीटिंग हो रहा है। तो दोस्तों मैं आपको दोनों चीज़ बताऊंगा किस कारण से, आपको दो कारण बताऊंगा कि किन कारणों से मोबाइल आपका गर्म होता है या वो बोल सकते हैं ओवर हीट होता है, और आपको कुछ टिप बताऊंगा, उस टिप को फॉलो करने से काफ़ी हद तक आपकी हीटिंग की प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगी, या बोल सकते हैं आपका मोबाइल गर्म होना कम हो जाएगा। अगर आप उसको जितनी भी मैं स्टेप बताऊंगा उनको फॉलो करेंगे तो काफ़ी हद तक आपको सोल्यूशन मिलने वाला है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे कैसे ये सोल्यूशन करेंगे जिससे आपको ये फ़ायदा हो जाए, और क्या कारण है और कौन कौन किस किन दो कारणों से ये मोबाइल हीट होता है। तो दोस्तों आगे चलते हैं। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको दो कारणों से, या दो आपको मैंने बताया कि दो कारणों से मोबाइल गर्म होता है। तो दोस्तों दो कारण, पहला कारण होता है ये बैटरी वाला, ये नीचे देख रहे हैं जो, अगर इस सेक्शन से आपका मोबाइल गर्म हो रहा है, अगर आप टच करके देखेंगे इस जगह से गर्म हो रहा है तो ये आपकी बैटरी की वजह से गर्म हो रहा है। और अगर इस ऊपर के वाले एरिया से गर्म हो रहा है, जहाँ कैमरा आपको दिख रहा है, तो ये आपका बोल सकते हैं प्रोसेसर या सीपीयू या मदरबोर्ड की जगह से गर्म हो रहा है, जो भी इसमें चिप होती है उसकी तरह से गर्म हो रहा है। तो दोस्तों अगर आपका मोबाइल बैटरी की वजह से गर्म हो रहा है तो उसके तीन चार कारण हो सकते हैं। पहला कारण, आपने मोबाइल को ओवर चार्ज कर लिया, मतलब कि आपका मोबाइल हंड्रेड परसेंट चार्ज हो चुका है, आपने कंटिन्यू उसको चार्ज पे लगा के रखा और वो ओवर चार्ज होता चला गया, तो उस कारण से आपका मोबाइल बैटरी की वजह से गर्म हो रहा है। या उसके बाद आपने मोबाइल को चार्ज पे लगा के आपने उसमें गेम खेल लिए, कॉलिंग कर ली या कुछ भी कर लिया, चार्ज पे लगा के आपने अपने मोबाइल को यूज़ कर लिया, तो उस कारण से गर्म होता है। या फिर आपने कोई थर्ड पार्टी चार्जर यूज़ करा अपने मोबाइल में, या फास्ट चार्जर यूज़ करा थर्ड पार्टी, तो उसकी वजह से भी बैटरी गर्म होती है। आपको हमेशा ओरिजिनल चार्जर यूज़ करना चाहिए जो कि आपके डिवाइस के साथ आपका अवेलेबल हुआ है, तो वो बेटर रहता है, उसकी बैटरी के हिसाब से सेट रहता है कि कितने उसको वॉट पे चार्ज होना है। अगर आप कोई थर्ड पार्टी चार्जर यूज़ करेंगे तो वो आपकी मोबाइल में बैटरी में इफेक्ट करता है। उसके बाद दोस्तों चौथा कारण यह है कि अगर आपने अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाया और उसके बहुत सारे कवर लगे हुए हैं, उसमें बिल्कुल भी तरह से भी बिल्कुल जगह नहीं हो, बहुत सारे कवर लगे हुए हैं, तो भी गर्म होने के चांसेस हैं। और दोस्तों अगर आपने कंटिन्यू उसको यूज़ कर रहे हैं, आधे एक घंटे से गेम खेल रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, तो भी गर्म होता है। अगर आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं, कोशिश करें कि आप जब भी अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं हमेशा स्विच ऑफ करके चार्ज पे लगाएं, या हो सके तो फ्लाइट मोड ऑन करने के बाद ही चार्ज पे लगाएं। इससे दोस्तों क्या होगा, आपकी मोबाइल की बैटरी की जो चार्जिंग की स्पीड है वो भी बढ़ जाएगी और जो बैटरी की आपकी जो गर्म होने लगा है वो भी कम हो जाएगा। और आप देखेंगे जब बैटरी को यूज़ करेंगे या मोबाइल को यूज़ करेंगे तो उसकी जो बैटरी की आखिर अगर जल्दी ख़त्म हो जाती थी वो भी थोड़ी आपकी बढ़ जाएगी, या बोल सकते हैं थोड़ी लंबी चलेगी आपकी बैटरी। पहला टिप तो ये हो गया दोस्तों, हमेशा आप मोबाइल जब भी चार्ज पे लगाएं पहले तो मोबाइल या कोशिश करें स्विच ऑफ कर पे लगाएं या फ्लाइट मोड पे लगाएं, हो सके तो आप कवर ववर सब रिमूव करके ही लगाएं।
जिससे आपकी बैटरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, या बोल सकते हैं बैटरी जो गर्म हो रही है उसकी प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। अगर उसके बाद भी अगर आपका मोबाइल गर्म होता है कैम यहाँ से बैटरी की वजह से, तो आपकी बैटरी की दिक्कत होती है, क्योंकि अगर मोबाइल गर्म, बैटरी गर्म होगी उसमें आपके प्रोसेसर को भी दिक्कत होगी और आपका मोबाइल हैंग भी मारने लग जाएगा और बैटरी ड्रेन भी होने लगेगी। तो पहले आप इनको स्टेप को फॉलो करके देखिएगा, आपको काफ़ी हद तक सोल्यूशन मिल जाएगा, आपका मोबाइल गर्म होना कम हो जाएगा या बोल सकते हैं काफ़ी हद तक ख़त्म ही हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपका मोबाइल इस जगह से गर्म हो रहा है, जो बैटरी वाला जो मैंने बताया आपको, सॉरी यहाँ पर आपको बताया सीपीयू या बोल सकते हैं प्रोसेसर से गर्म हो रहा है, तो इसके दो चार कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो ये है, आप अननेसेसरी आपने ऐप को डाउनलोड करके रखा है, जो ऐप बैकग्राउंड को इफेक्ट कर रही है, बैकग्राउंड में बार बार वर्क कर रही है, जिससे मोबाइल की परफॉर्मेंस भी दिक्कत आ रही है और वो बैटरी को गर्म कर रहा है, क्योंकि बैकग्राउंड में बार बार वो प्रोसेस एक्टिवेट हो रही है। तो आपको ऐसी ऐप को सर्च मार के आपको कर देना है डिलीट। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है अपने मोबाइल की, तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है, यहाँ पर जाएंगे ऐप में। आपको ऐप में जाने के बाद जितनी भी बैकग्राउंड ऐप्स है आप परमिशन में जाके देखेंगे, उनने कोई ऐसी परमिशन ले रखी है जो कि अनवांटेड है या आपको लग रहा है कि उस परमिशन की उसको ज़रूरत नहीं है, तो आप उस परमिशन को वहाँ से डिनाई कर दीजिए, तो आपकी प्रॉब्लम वहाँ से जो बैकग्राउंड में वो काम करता है वो बंद हो जाएगा। और उसके बाद जो तीस दूसरा मैं बताने वाला हूँ, आप अपने मोबाइल में जितनी भी फालतू की जो ऐप्स हैं जो आप यूज़ नहीं करते, आप देख रहे हैं कितनी सारी ऐप्स हैं, इनमें से वो जो ऐप्स ऐसी भी होंगी जिनको सिर्फ आपने इंस्टॉल कर लिया और उसको यूज़ नहीं करते, तो आपको वाली ऐप को भी अनइंस्टॉल कर देना है। ये भी बैकग्राउंड में इफेक्ट करती है, इसके वजह से भी बैटरी की प्रॉब्लम रहती है। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरा बताने वाला हूँ वो ये है, आप कभी भी थर्ड पार्टी ऐप को यूज़ ना करें। Third party app third party app वो होता है, जैसे मान लीजिए अगर आप Android यूज़र हैं, प्ले स्टोर के अलावा अगर
अलावा भी अगर कहीं से आप ऐप डाउनलोड करते हैं।
करते हैं या सॉफ्टवेयर ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो वो थर्ड पार्टी ऐप होती है। कभी कभार वो होता है जो थर्ड पार्टी ऐप्स होती है वो भी प्रोसेसर पर दिक्कत देती हैं और मोबाइल को गर्म हीटिंग की प्रॉब्लम उसकी वजह से भी होती है। तो आप थर्ड पार्टी ऐप बिल्कुल मत यूज़ करिए। जो भी आपका, अगर आपके पास Android है तो प्ले स्टोर में जो ऐप्स आपको मिलती हैं आप वो यूज़ करिए। अगर आप आईओएस यूज़ कर रहे हैं तो एप्पल स्टोर में या बोल सकते हैं एप्पल के आई स्टोर पर जो आपको ऐप्स मिलती है आपको वही यूज़ करना चाहिए, जिससे आपके मोबाइल की बैटरी पे दिक्कत नहीं होगी और आपका मोबाइल हीट नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों जो मैं चौथा बताने वाला हूँ वो है मोबाइल के सॉफ्टवेयर को आपको हमेशा अपग्रेड करके रखना है।
जो भी आपका मोबाइल का सॉफ्टवेयर है, आप देखें जो सॉफ्टवेयर को लेटेस्ट अपडेट पे रखना है हमेशा, ऐसा ना हो कि कोई भी आपका पेंडिंग पड़ा हो। आप जाइए अब सब मोबाइल की सेटिंग में और सॉफ्टवेयर अपडेट में आपको जाके आपको चेक करना है। आपके पास हमेशा पॉसिबल ये रखिए कि जित-, जितना भी आपका सॉफ्टवेयर अपडेटेड है वो पूरा अपडेट रहे, मोबाइल का सॉफ्टवेयर अपडेट ही रहना चाहिए। तो उससे भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। आपको अपने मोबाइल का सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करके रखना है और जितनी भी ऐप्स है जो आप यूज़ करते हैं उन सबको अपडेट करके रखना है प्ले स्टोर से। कभी कभार क्या होता है, कुछ जो पुरानी ऐप्स होती हैं उसमें कुछ ऐसी प्रो-, ऐसे प्रोसेस या बोल सकते हैं ऐसी कोई की होती है जो नए सॉफ्टवेयर पे आने के बाद वो दिक्कत देने लग जाता है और बैटरी की प्रॉब्लम या बोल सकते हैं हीटिंग की प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो आप हमेशा कोशिश करिए आपको दोनों चीज़ों को अपडेट करके रखिए, अपनी ऐप्स को भी और अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को भी आपको अपग्रेड करके रखना है, जिससे वो अब आपको प्रॉब्लम ना दे। उसके बाद दोस्तों जो तीसरा मैं बता, लास्ट बताने वाला हूँ, सॉरी तीसरा नहीं लास्ट जो बताने वाला हूँ वो ये है, आपको अपने मोबाइल की जो स्टोरेज है उसको भी फ्री करके रखना है। फ्री मतलब ऐसा नहीं कि पूरी खाली, अगर आपके पास सिक्सटी फोर जी बी का है तो कम से कम दस पंद्रह जी बी आप उसके पास स्पेस खाली रहे। अगर वो फुली भरा रहेगा दस पंद्रह नहीं तो आप कम से कम कोशिश करिए सिक्सटी फोर में से पाँच छः जी बी उसके बाद स्पेस बचा रहा है। अगर जितना ज़्यादा वो फुल होगा, फुल रहेगा, उसमें मोबाइल को भी दिक्कत होगी, सी पी यू भी पे भी असर पड़ेगा। और जैसे आपने देखा होगा कंप्यूटर में भी जितना ज़्यादा हार्ड डिस्क फुल हो जाती है हैंग मारने लग जाता है और हीटिंग की प्रॉब्लम, ये सब कुछ चीज़ें आ जाती है। तो कोशिश करिए आप अपने मोबाइल की सॉफ्टवेयर जो स्टोरेज है उसको कम करके रखिए या उसकी स्पेस को आप थोड़ा फ्री रखिए, इससे भी आपको हीटिंग की प्रॉब्लम रहती है। अगर इसके बाद भी आपको हीटिंग की प्रॉब्लम आ रही है और आपका मोबाइल अभी तक सोल्यूशन नहीं मिल पा रहा है जितने मैंने स्टेप बताए, तो एक सोल्यूशन और मैं बता रहा हूँ जो लास्ट है बिल्कुल, उसके लिए आपको करना क्या है, अपने मोबाइल को सेव मोड पे ऑन करना है। सेव मोड पे ऑन करने के लिए आपको मैं Samsung के मोबाइल से दिखा रहा हूँ, अगर आपके पास कोई दूसरा मोबाइल है आपको गूगल पे सर्च कर लेना है how to open a safe mode. आपको सिंपली करना क्या है, Samsung के मोबाइल में आपको यहाँ जाना है, पावर की को थोड़ी देर प्रेस करके रखना है, आपको यहाँ दिख रहा होगा सेफ मोड। दोस्तों सेफ मोड ऑन करने से क्या होगा, जितनी भी आपने कोई थर्ड पार्टी या प्ले स्टोर से ऐप्स डाउनलोड करके रखी हैं वो सब काम करना बंद कर देंगी और वो सिंपली मोबाइल चलेगा जो कि कंपनी से आपको मिलता है, बिल्कुल ओरिजिनल की तरह चलेगा। तो फालतू की जो ऐप्स होंगी वो सब बंद हो जाएंगी। फिर आप अपने मोबाइल को यूज़ करके देखिए, अगर उसके बाद भी हीट प्रॉब्लम दे रहा है तो ये आपके हार्डवेयर की ही प्रॉब्लम होगी, या फिर आपको अपने कंपनी में जाके सॉफ्टवेयर अपडेट करके देखना पड़ेगा। अपनी कंपनी जो भी आपका मोबाइल है उसके कंपनी के सर्विस सेंटर में जाके आपको उसका सॉफ्टवेयर अपडेट करा के देखेंगे तो आपका प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी थी तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक मेरे को Subscribe नहीं किया है, मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट आपको तुरंत ही मिले। तो thank you.